hello students, आज हम लोग doppler effect पढ़ेंगे। बहुत ही फैमिलियर सा doppler effect नाम सुना होगा आपने और नाइन्थ में इसके बारे में कुछ कुछ आपने सुना होगा, काफ़ी कुछ। अब ये doppler effect होता क्या है पहले इसको आप समझिए, उसके बाद फिर हम लोग इसको सिमुलेटर पे भी करके देखेंगे और इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी समझेंगे। तो doppler effect समझने के लिए आप इसके एक साउंड को सुनिए पहले। तो आपने ये साउंड सुना, इस साउंड में आपको जो आवाज़ है कुछ साउंड इंक्रीज जैसा कुछ सुनाई दिया होगा, मतलब इस टाइप से देखिए, मतलब कि आपके साउंड जो है वो थोड़ी सी इंक्रीज होते हुए जा रही थी, ठीक है। उसके बाद एक और साउंड सुनिए, इस वाले साउंड में आपको जो साउंड सुनाई दिया होगा वो कैसे सुनाई दिया होगा, मतलब कि आपका साउंड कम हो रहा था। अब ये इफेक्ट हमें क्यों मिला? सिंपल सी बात है, ये इफेक्ट मैं कर रहा हूं इसलिए नहीं मिला, ये इफेक्ट आपको doppler effect के कारण मिला है। और ये फिनोमेनन आपको हमारे आम जिंदगी में दिखते हैं और मिलते भी हैं, दिखते भी हैं और मिलते भी हैं का मतलब मैं आपको बताता हूं ऐसा क्यों बोला मैंने। दिखते हैं का मतलब कि ये चीज जो है ये wave पे निर्धारित है, ये wave पे डिपेंडेंट है और wave जो होता है वो साउंड के फॉर्म में भी चलता है और लाइट के फॉर्म में भी चलता है। जो लाइट है वो भी wave फॉर्म में ही चलता है, बट हम लोग लाइट पे ज़्यादा नहीं जाएंगे क्योंकि वो हमारे सिलेबस पे अभी नहीं है। हम कॉन्सेंट्रेट करेंगे sound wave पे। तो हम क्या बात करेंगे, सुनने वाली चीज़ें, ठीक है, ठीक है। तो साउंड जो है वो एक wave पैटर्न में चलता है और जिसको हम लोग नाइन्थ में देख भी चुके हैं कि वो किस टाइप से क्रिएट होता है। एक फॉर्क ले लीजिए, उसको आप ऐसे हिट करेंगे तो आवाज़ निकलेगा उसमें से और वो wave पैटर्न निकलेगा, जो भी वो एयर को डिस्टर्ब करेगा, जो भी मीडियम में वो जा रहा है उसको डिस्टर्ब करेगा, उस पर कंप्रेशन और एयर फ्रैक्शन बनाएगा और उससे वो wave पैटर्न्स जनरेट होते हैं। यही है हमारा sound wave, ठीक है। अभी समझ लीजिए कि एक आपको परसेप्शन बता रहा हूँ कि एक गाड़ी है, ठीक है, आप एक जगह में खड़े हैं, अब उधर से एक गाड़ी आ रही है हॉर्न बजाते हुए और आपके नज़दीक आ रही है, तो आपको वो हॉर्न कैसे सुनाई देगा, एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में सुनाई देगा, उसकी इंटेंसिटी जो है वो तेज होती जाती है। जब आपसे दूर जाएगा तो वो आपको कैसा सुनाई देगा, वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में सुनाई देगा आपको। अगर आप ट्रेन में ट्रैवल किए होंगे तो ये चीज़ तो आपको बहुत आ, हमेशा ही मिलती होगी कि कोई ट्रेन उधर से जब आ रही है तो साउंड इंक्रीज होते हुए जा रहा है, जब जा रही है तो डिक्रीज होते हुए जा रहा है। ऐसा हमको फिनोमेना मिलते ही है। और ये जो इफेक्ट है, मतलब ये इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग वाला जो इफेक्ट है, इसी को बोलते हैं हम लोग doppler effect. अब ये होता क्यों है, इसको इमेजिन करने के लिए सबसे पहले आप सिमुलेटर का जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसको देखिए, तो इससे थोड़ा बहुत आपका एक विजुअलाइजेशन बैठेगा दिमाग में, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग बोर्ड पे इसको और डिटेल में समझेंगे। ओके है, ठीक है।
ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा सिमुलेटर है, बहुत ही सिंपल सा है। इस सिमुलेटर में हम doppler effect को देखेंगे, ठीक है। तो जो wave पैटर्न्स है वो हमें कैसे दिखाई देंगे इस observer को, उसको हमको चेक करना है।
इसमें कुछ वैल्यूज दी गई है, उसको देख लीजिए। एक हमारा यहाँ पास में सोर्स का वेलोसिटी बताता है, ये वाला observer का वेलोसिटी बताता है, ये आपका सोर्स है जो wave पैटर्न्स को रिलीज करेगा, और ये observer है जो उसको ऑब्जर्व करके देखेगा कि जो wave है वो किस टाइप से आ रहे हैं। सोर्स का जो वेलोसिटी फ्रीक्वेंसी है वो 343 हर्ट्ज का है, जो कि आपका sound wave में, एयर में जो sound wave होता है उसकी फ्रीक्वेंसी ये गिवन दी हुई है, जिसका वेवलेंथ 1 मीटर रखा गया है। परसीव्ड फ्रीक्वेंसी मतलब कि observer को वो फ्रीक्वेंसी कैसी महसूस होगी वो बता रहा है यहाँ पास में, ठीक है। अभी देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, इस पे मैं सोर्स को कुछ वेलोसिटी दे रहा हूँ यहाँ पास में। आ, पहले जीरो पे देख लेते हैं, तब आपको थोड़ा सा और अच्छे से महसूस होगा। तो मैं स्टार्ट किया, देखिए, तो इस पे आप एक चीज देखेंगे कि ये जो ग्रीन ग्रीन देख रहे हैं ये आपका wave का, किसी भी wave का क्रस्ट पार्ट होता है, ठीक है। अब इनके बीच में आप देखेंगे कि इस सभी के बीच का जो डिस्टेंस है वो सबके सब बराबर है, मतलब सब के सब वेवलेंथ जो दिख रहे हैं आपको, वेवलेंथ मतलब कि एक क्रस्ट से दूसरे क्रस्ट का डिस्टेंस, ठीक है। तो इनके बीच का डिस्टेंस हर जगह में बराबर आपको मिल रहा है, मतलब इन दोनों के बीच में टाइम पीरियड भी जो निकल रहा है टी टाइम, वो भी सेम है आपका, ओके है, ठीक है। अब क्या किया गया यहाँ पास में, मैंने इसके सोर्स की वेलोसिटी को बढ़ा दिया और पॉजिटिव बढ़ाया। पॉजिटिव का मतलब यह है कि ये सोर्स अभी observer की तरफ मूव कर रहा है। जब ऐसा होगा तो इसके wave पैटर्न्स देखिएगा, तो आपको wave पैटर्न में कुछ चीजें नजर आई होंगी चेंज। क्या चेंज नजर आया? जब ये सोर्स observer की तरफ मूव कर रहा है तो observer के साइड वाला ये वाले waves के पैटर्न्स में इन दोनों के बीच के जो डिस्टेंस है वो कम हो गया है और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस बढ़ गया है। ये आपको पैटर्न दिखाई दे रहा होगा। अब ये ऐसा क्यों है? बहुत ही सिंपल सा चीज है। देखिए क्या हुआ कि इस सोर्स ने मान लीजिए इस wave पैटर्न को या इस वाले wave पैटर्न को जब रिलीज किया, ठीक है, तो इसकी सोर्स से जो wave पैटर्न रिलीज होने की जो स्पीड है वो तो उतनी की उतनी ही है, जितनी थी उतनी की उतनी ही, क्योंकि ये मीडियम जो है वो एयर ही रहने वाला है, तो वो तो उतनी की उतनी है। पर हुआ क्या कि सेकेंड टाइम पे जब इसमें से वो क्रस्ट पार्ट निकला होगा wave पैटर्न का, तब तक ये सोर्स आगे बढ़ गया। सोर्स आगे बढ़ने से जब वो क्रस्ट को निकाला तो ये सोर्स इस वाले wave के नजदीक पहुंच गया, क्योंकि ये तो इधर ही ट्रेवल कर रहा है। देखिए ये तो इधर ही ट्रेवल कर रहा है, साथ में ये भी इधर ट्रेवल कर रहा था। तो ये वाला अगर इसके ट्रेवल करने लग गया, मान लीजिए कि ये 20 मीटर पर सेकंड के हिसाब से चल रहा होगा, एज्यूम बता रहा हूं, और ये भी आपका कुछ इधर चल रहा होगा 30 मीटर पर सेकंड के हिसाब से, तो इन दोनों के बीच में रिलेटिव वेलोसिटी जो थी वो 10 ही रह गई ना, हो गई कि नहीं दोनों के बीच में, क्योंकि दोनों एक ही साइड में चल रहे थे, तो ये wave इसको जल्दी मिल रहा है, ओके है।
तो wave इसको ये, ये वाला wave के बीच का जो डिस्टेंस है ये कम हो जाएगा, क्योंकि ये भी तो इधर ही मूव कर रहा है, ये तो इधर कर ही रहा था, ये भी इसके नजदीक पहुंच गया। तो इन दोनों की wave, जो सेकंड wave जब इसने छोड़ा तो ये इसके नजदीक पहुंच गया, तो इसके देखिए डिस्टेंस जो है ये कम हो गया। अब जब ये डिस्टेंस कम हो गया तो होगा क्या इससे, डिस्टेंस कम होने से एक क्रस्ट के दूसरे क्रस्ट से डिस्टेंस कम होने से इसका जो लैम्डा है वो कम हो गया। अब अगर लैम्डा कम हो गया तो हमारे पास में एक फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला क्या है हमारे पास में, फॉर्मूला है frequency is equal to velocity upon lambda. ये हमारे पास में एक फॉर्मूला दिया गया है, ठीक है। और एक फॉर्मूला है हमारे पास में frequency is equal to one upon T, ये भी एक फॉर्मूला है, ठीक है। थोड़ा सा सिमुलेटर उतना अच्छा नहीं है इसलिए अच्छे से लिखा नहीं रहा है, पर आप प्लीज कंसिडर कर लीजिएगा इसको। तो अभी देखिए यहाँ हुआ क्या, एक क्रस्ट से दूसरे क्रस्ट का डिस्टेंस अगर कम हो जाता है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर कम हो जाता है और ये वैल्यू अगर कम हो जाएगी, और ये we velocity क्या है, ये सोर्स से जो आपकी waves निकलने की जो स्पीड है वो है, ठीक है। तो ये तो कम होने वाला नहीं है, सोर्स जितने देर में निकाल रहा था उतने देर में ही वेलोसिटी को फ्रीक्वेंसी को निकालेगा या ये क्रस्ट पार्ट को निकालेगा। तो ये लैम्डा जो है आपका, ये लैम्डा अगर कम हो जाता है इधर वाला, तो इस पूरे की वैल्यू क्या हो जाएगी, इस पूरे की वैल्यू बढ़ जाएगी। इस पूरे की वैल्यू देखिए डिनोमीटर कम होने से पूरे की वैल्यू बढ़ जाती है, क्योंकि ये तो उतना का उतना ही रहने वाला है। तो फ्रीक्वेंसी क्या होगा, फ्रीक्वेंसी भी आपका बढ़ जाएगा। फ्रीक्वेंसी देखिए यहाँ पास में बढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है, और यही है आपका परसीव्ड फ्रीक्वेंसी, मतलब इसको ये क्रस्ट बहुत जल्दी जल्दी सुनाई देगा क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई। फ्रीक्वेंसी बढ़ने का मतलब क्या है, पर सेकंड में जो क्रस्ट पहुंच रहा है इसके पास वो उसकी ता-, उसकी स्पीड जो है वो बढ़ गई क्रस्ट पहुंचने की, तो इसको ये स्पीड जल्दी जल्दी सुनाई देगा। जल्दी जल्दी सुनाई देगा मतलब जितना जल्दी ये इधर बढ़ेगा उतनी जल्दी जल्दी इसको waves मिलने लग जाएंगे ये, और हमको जो साउंड है वो आपको जल्दी जल्दी यहाँ पास सुनाई देगा, मतलब तेजी से बढ़ते जाएगा। और जब ये सोर्स इसके पास पहुंचेगा तो फुल इंटेंसिटी में इसको सुनाई देगा। तो कोई चीज इसको जब ये इधर से इधर जाएगा तो इसको ये कैसे सुनाई देने वाला है, करके इस टाइप का सुनाई देने वाला है आपको, एक आवाज सुनाई देगी आपको। शायद मैं उतनी अच्छी आवाज नहीं निकाल पाया, पर इस टाइप का आपको wave सुनाई, कुछ साउंड भी सुनाई देगा। अब साउंड इफेक्ट इसमें सिमुलेटर पे नहीं दिया गया तो मुझे निकालना पड़ेगा साउंड का इफेक्ट। तो, तो साउंड इस साइड में आपको तेजी से सुनाई देने वाला है, और जब observer से ये पार हो जाएगा, ठीक है, तो देखिए इसको भी आप अभी तो ये पार्ट दिख रहा है, अभी ये इसको सिर्फ हम observer के हिसाब से देख रहे हैं। तो देखिए वेवलेंथ अभी कम है, धीरे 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 ये अब देखिए क्रॉस कर रहा है। तो इसके अब ये सोर्स को कौन वाला wave सुनाई देने वाला है, ये जो इधर जा रहा है इधर, इधर वाला, ठीक है। अब जब ये इधर वाला इस wave को सुनाई देगा तो देखिए इन दोनों के बीच का जो wave का पैटर्न है देखिए, ठीक है, तो इन दोनों के बीच का लैम्डा बढ़ गया। तो यहाँ पास में जो लैम्डा की वैल्यू देखिए वन मीटर से ज्यादा बढ़ गई। लैम्डा की वैल्यू बढ़ जाने से, इसकी वैल्यू बढ़ जाने से ओवरऑल वैल्यू घट जाती है। तो देखिए फ्रीक्वेंसी अभी घट गया है यहाँ पास में, देख रहे हैं ऑटोमेटिक घट गया। तो जब पास आएगा तो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा, दूर जाएगा तो फ्रीक्वेंसी घट जाएगा, ठीक है। इसको ncert पे टाइम के हिसाब से भी बताया गया है कि एक wave क्रस्ट से दूसरे क्रस्ट का जो टाइम है वो क्या है, बढ़ जाता है। तो देखिए अगर इसका टाइम बढ़ जाता है यहाँ पास में तो इस पूरे की वैल्यू क्या होगी, घट जाएगी। इस पूरे की वैल्यू घट जाएगी तो फ्रीक्वेंसी भी घट जाएगा। तो आप टाइम से लीजिए चाहे लैम्डा से लीजिए, दोनों का मतलब तो वही निकलने वाला है, ठीक है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि observer को मूव करवाते हैं, ठीक है, ठीक है, चलिए देखते हैं। तो अब मैंने क्या किया, इसको रिसेट कर दिया फिर से और सोर्स को स्टेशनरी पॉइंट पे लिया है मैंने, ठीक है, और मैं observer को मूव करवा रहा हूं इस साइड में। तो अब देखिए ये तो मूव नहीं कर रहा है तो wave पैटर्न में कोई चेंज नजर नहीं आ रहा है, बट हो क्या रहा है, मान लीजिए कि ये पैटर्न, ये वाला wave जब इसको सुनाई दिया तो ये वाला थोड़ी देर बाद सुनाई देने वाला था, जितना भी इस wave को यहां तक पहुंचने में समय लगने वाला था। पर हुआ क्या कि observer इस साइड मूव कर गया, इधर मूव कर गया observer. जब observer आपका इस साइड मूव कर गया तो ये वाला wave इसको जल्दी सुनाई दे देगा। अब जल्दी सुनाई दे दिया तो वेवलेंथ क्या होने वाला है, घट जाएगा ऑटोमेटिकली। घटेगा कि नहीं घटेगा, घट जाएगा। अगर ये wave इसको जल्दी सुनाई दे देगा तो वेवलेंथ घट जाएगा, वेवलेंथ घट गया तो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा। देखिए इसकी फ्रीक्वेंसी आपस बढ़ी हुई दिखाई दे रही है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी बढ़ गई मतलब वेवलेंथ घट गया। देखिए यहाँ पास में हमको ये चीज दिखाई दे भी रहा है, देखिए दिख रहा है ना, ठीक है। अगर ये observer दूर जाएगा तो क्या होगा, देखिए मैं थोड़ा सा दूर ले चलता हूं इसको पॉजिटिव डायरेक्शन में। अब देखिए ये observer दूर जा रहा है तो वेवलेंथ बढ़ गया है यहाँ पास में, क्योंकि ये तो इधर जा ही रहा था साथ में साथ। क्या हुआ यहाँ पास में, अब यहाँ ये हुआ कि ये wave आपका, ये observer अगर यहीं खड़ा रहता तो इसको ये उतने ही समय में मिल जाता, पर ये observer आगे बढ़ गया तो इसको थोड़ा सा डिस्टेंस और ट्रैवल करना पड़ा होगा, और जितना ट्रैवल करना पड़ा उतना देर में ये क्रस्ट इसको सुनाई दिया, और जितना देर में इसको ये क्रस्ट सुनाई दिया उतने देर में उसकी फ्रीक्वेंसी को हम क्या मानेंगे कि उतनी देर में सुनाई दिया। तो देर में सुनाई देने का मतलब फ्रीक्वेंसी क्या है इसके observer के हिसाब से कम हो गई, वेवलेंथ क्या है बढ़ गया। क्या बढ़ गया, क्योंकि क्रस्ट को जो, सॉरी observer को जो दूसरा क्रस्ट और एक क्रस्ट के पहले वाला क्रस्ट सुनाई जो दे रहा है उसके बीच का जो डिफरेंस है टाइम का वो बढ़ गया। टाइम बढ़ गया तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, घट जाएगी। देखिए फ्रीक्वेंसी घट गई, लैम्डा बढ़ गया।
यही चीज को हमको मैथमेटिकली भी समझना है। चलिए अब बोर्ड की तरफ चलते हैं और इसको और समझते हैं। ठीक है, ठीक है,
ओके। तो थोड़ा बहुत आपको अब दिमाग में सेट हो रहा होगा हल्का हल्का कि जो मैंने wave पैटर्न्स दिखाए और काफ़ी कुछ डिटेल में सिमुलेटर पे भी मैंने बताया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बोर्ड में इसको समझते हैं। तो doppler effect, तो doppler effect को टोटल तीन कैटेगरी बांटी गई है। पहला कि observer एक स्टेशनरी पोजीशन पे है और सोर्स मूव कर रहा है। दूसरा कि observer मूव कर रहा है और सोर्स एक स्टेशनरी पोजीशन पे है। तीसरा, दोनों मूव कर रहे हैं। इस वीडियो में हम लोग दो पॉइंट को पढ़ेंगे बस। पहला कि सोर्स मूव करेगा और observer स्टेशनरी पोजीशन पे होगा। दूसरा, observer मूव करेगा और सोर्स स्टेशनरी पोजीशन पे होगा। तीसरा वाला जो है उसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। ठीक है, ओके। तो doppler effect में सबसे पहला वाला हम लोग पढ़ेंगे कि observer स्टेशनरी पोजीशन पे है, observer जो है एक स्टेशनरी पोजीशन पे है और सोर्स जो है वो मूव कर रहा है। ठीक है, अब सोर्स मूव कर रहा है, इसको देखिए अब कैसे ये वर्क कर रहा है। तो देखिए ये हमारा मान लीजिए कि observer है और ये observer से कुछ wave पैटर्न्स निकल रहे हैं और सोर्स को कहां रखें, मान लीजिए कि ये हमारा सोर्स है, S1 पे सोर्स है हमारा। ओके है, ठीक है। जब ये सोर्स हमारा S1 पे है, ये observer है जो स्टेशनरी पोजीशन पे है, इन दोनों की जो बीच का डिस्टेंस है इसे आप L मान लीजिएगा, कुछ डिस्टेंस होगा। अब इस सोर्स ने कुछ sound waves को इस टाइप से प्रोड्यूस किया और ये sound wave इतने डिस्टेंस ट्रेवल करके इसके पास पहुंचा, तो इसको कुछ ना कुछ तो समय लगा ही होगा। लगा होगा कि नहीं? लगा होगा। तो ये साउंड जो wave निकल रहे हैं इसकी कुछ स्पीड होगी कि नहीं होगी? होगी, बिल्कुल होगी। तो इसकी स्पीड कितनी है? तो स्पीड ऑफ wave कितना है, इसको आप v मान लीजिएगा। ओके है, ठीक है। या फिर आप इसको फ्रीक्वेंसी भी मान सकते हैं। तो इस किसकी फ्रीक्वेंसी है ये? ये फ्रीक्वेंसी जो है हमारी ये इसकी है, ये जो सोर्स से जो निकल रहे हैं waves इसकी है। ठीक है, अब ये इसकी स्पीड है मान लीजिए ज्यादा बेटर है अब। ठीक है, अब यहां से यहां तक पहुंचने में इसको कितना समय लगेगा, तो मान लीजिए कि इसको T1 समय लगेगा। इस वाले क्रस्ट, ये जो waves पैटर्न निकला इसका क्रस्ट वाला जो पार्ट है, इसको यहां से इस observer के पास पहुंचने में T समय लग गया, T1 समय। तो T1 समय लगे, T1 होता है हमारा L अपॉन V। देखिए V इधर अगर जाता है हमारा, ठीक है, तो वेलोसिटी इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो अगर टाइम को मैं इधर और वेलोसिटी को नीचे ले आऊं तो क्या बनेगा, L अपॉन V बनने वाला है हमारा। ये V कौन सा है, इस सोर्स से जो आपका waves निकल रहे हैं वो वाला है। ठीक है, अब हुआ क्या कि ये सोर्स जो था ये इधर मूव करना चालू कर गया।
ठीक है। अब ये सोर्स अगर इसको इधर से इधर मूव करवा रहे हैं हम, तो सेकंड बार में जो इस पॉइंट से क्रस्ट निकलेगा, सेकंड बार में जो निकलेगा क्रस्ट, पहली बार वाला तो इधर चला ही निकल ही गया था, ये इधर पहुंच, ये वाला यहाँ पहुंच ही रहा था, सेकंड वाला जब निकला, ठीक है, अगर ये यहीं से सेकंड वाला निकालता तो ये क्या होता है, इसके बीच में, इन दोनों के बीच में कुछ डिस्टेंस बनता, जो भी हमारा एक नॉर्मल wave होता। पर हुआ क्या कि सेकंड बार में ये वाला wave जब ये सोर्स जो है इधर मूव किया तो ये wave इस वाले तक में लेट पहुंचेगा, इतना लेट पहुंचेगा, पहुंचेगा कि नहीं पहुंचेगा? लेट, लेट पहुंचेगा। तो ये लेट जो पहुंच रहा है इसके बीच में कुछ डिस्टेंस आपको मिल जा रहा है, ठीक है। अब ये जो डिस्टेंस है जिसके कारण ये दोनों क्रस्ट के बीच में ये लैम्डा का जो डिस्टेंस है वो बढ़ जा रहा है, या आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि इन दोनों के बीच का जो टाइम इंटरवल है वो बढ़ जा रहा है। वो टाइम इंटरवल कितना बढ़ रहा होगा? वो टाइम इंटरवल ये यहाँ से ये जो यहाँ चला जा रहा है जितनी देर में भी, ठीक है, तो वो टाइम को हम देख लेंगे कितना बढ़ने वाला है, पर जितना भी बढ़ रहा होगा तो कौन बढ़ रहा है? ये सोर्स बढ़ रहा है, तो इसकी वेलोसिटी को आप मान लीजिए वी एस, ओके है, ठीक है। ये वी एस आगे बढ़ जा रहा है, तो कितना समय लगा होगा इसको यहां से यहां जाने में, यहां से यहां जाने में मान लीजिए कि टी जीरो समय लग गया, तो देखिए टी जीरो समय ले लीजिए, velocity into time, velocity into time is distance, length, तो लेंथ ये है, तो यहां से यहां तक का जो लेंथ है ये क्या है, V S T zero length है, है कि नहीं है, ठीक है। तो अब यहां वाला क्रस्ट जो निकला यहां से यहां पहुंचने में इसका जो टोटल लेंथ है वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा L plus V S T zero, यही होने वाला है, ठीक है, यही होगा, ठीक है। तो यहां से यहां जब ये पहुंच रहा है, ठीक है, तो इसको कुछ समय भी लगेगा। वो समय कितना लिया जाए, वो समय लेंगे टी टू समय। टी टू जो समय लेंगे हम लोग, उसका फॉर्मूला जो बनेगा वो बनेगा T zero plus L plus V S T zero upon V. ये टोटल लेंथ है और ये आपका इस wave का जो वेलोसिटी है वो वाला wave है, ठीक है। अभी आपके दिमाग में ये बात आ भी रहा होगा कि सर यहां से यहां तक का डिस्टेंस ले लीजिए, यहां से यहां तक का वेलोसिटी ले लीजिए, तो टी टू समय तो वैसे ही निकल जाने वाला है, तो ये टी कहां से आ गया, है कि नहीं है? ये टी इसलिए आया है कि ये जो यहां से यहां तक में इसने जो डिस्टेंस को कवर किया, इसने ये डिले जो किया, तो ये wave पैटर्न के बीच में भी डिस्टेंस जो है वो क्या होते जा रहा है आपका, बढ़ते जाएगा। देखिए यहां से यहां तक में ये जो डिस्टेंस है ये बढ़ा ना इतना, तो इसको भी तो हमको ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं बोलता कि इस पोजीशन से ही खाली लेना है मुझे, ठीक है, इस पोजीशन से ही खाली लेना है, तो L plus V S T zero upon V में ले लेता, कोई दिक्कत नहीं है, पर ये तो बढ़ते ही जा रहा है, ये रुकेगा थोड़ी ना, तो ये रुकेगा नहीं, तो ये हर बार कितना बढ़ रहा है, ये हर बार टी जीरो समय बढ़ जा रहा है। तो ये जो टी टू मैं निकाल रहा हूं ये इन्फिनाइट, मतलब आगे ये जितना भी बढ़ जाए सभी पे ये वर्क करेगा। तो कितना बढ़ रहा है, ये टी जीरो समय बढ़ जाता है, प्लस जिस जगह पे पहुंचा वहां का ये समय निकाल के दे देता है, और वो समय प्लस जितना भी ये आगे बढ़ा उसको ऐड करने के बाद में जिस पोजीशन पे भी वो था वहां से जो क्रस्ट निकला होगा वो observer को जब सुनाई देगा उसका टाइम बता देता है। तो हो सकता है कि यहां से यहां जब पहुंचे, ठीक है, तो एन नंबर ऑफ क्रस्ट इसको सुनाई देंगे यहां से यहां तक में। हो सकता है ऐसा कि नहीं हो सकता है? हो सकता है। तो वो एन नंबर ऑफ क्रस्ट के लिए क्या किया जाए, तो टी टू, तो इसको क्या करेंगे हम लोग, इसको हम लोग फॉर्मूले पे लाएंगे T of N plus one equal to N T zero plus L plus N V S T zero upon V. देखिए यहाँ पास में एक चीज ध्यान दीजिएगा, मैंने एन प्लस वन कर दिया और यहाँ तो एन ही किया। ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया मैंने कि होगा क्या, जब ये इस पोजीशन पे था तो ये जीरो पे था, तो उस टाइम पे इसको एक क्रस्ट पहले से सुनाई दे रहा था। तो अगर मैं इसको आगे बढ़ने वाले बोलूं, जो कि इसका फॉर्म है, सेकंड वाले का फॉर्म है, तो जब ये सेकंड वाले पे जाएगा तब इसको सेकंड वाला क्रस्ट सुनाई देगा। तो इसके लिए तो ये पहला ही है एन वाला, ये एन पैटर्न जो बनाए हैं हम, इसके लिए तो पहला वाला ही है। तो जब ये एक कदम आगे बढ़ेगा तो इसको दूसरी बार क्रस्ट सुनाई दे रहा था, तो दूसरी बार क्रस्ट सुनाई देने के लिए ये एक ही बार यहां से यहां बढ़ा, तो ये तो वन है प्लस ये, तो इसको दो बार क्रस्ट सुनाई देंगे, मतलब दो बार इसको साउंड सुनाई देगा। फिर आगे जैसे जैसे बढ़ते जाएगा वैसे वैसे उतने बार इसको साउंड सुनाई देना चालू होगा, मतलब और ये इंक्रीज होते हुए जाएगा और आपको साउंड की वेलोसिटी जो इंटेंसिटी है वो भी आपको इंक्रीज होते हुए सुनाई देगी। ठीक है, ठीक है। अब हमारे पास में एक फॉर्मूला निकालना है हमको कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी या इसको जो साउंड यहाँ सुनाई दे रहा है इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो कितना निकल के आने वाला है। तो उसको हम लोग टाइम पीरियड से निकालने की कोशिश करेंगे। तो हम क्या करेंगे, ये जो सेकंड वाला है इसको इस पहले वाले से माइनस कर देंगे। ठीक है, तो देखिए क्या निकल के आने वाला है, T N plus one minus T one. तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि ये जो पहला वाला क्रस्ट है और ये दू-, दूसरे वाले क्रस्ट का जो डिफरेंस है टाइम का, ठीक है, मतलब एक क्रस्ट से दूसरे वाले क्रस्ट पे जो समय लग रहा है, इस वाले टी जीरो को नहीं बोल रहा हूं मैं, इस वाले को बोल रहा हूं मैं, ये टी को, ठीक है, ये टी निकल के आएगा, जिसको हम लोग टाइम इंटरवल बोलते हैं।
मैं, ठीक है, मैं सोच रहा था कि आपको ये जरूर समझ में आ, ऐसा लग रहा होगा कि इसको जब इससे माइनस करेंगे तो ये टी जीरो निकलेगा या ये वाला टाइम को हम बता रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। ठीक है, हम जो बता रहे हैं वो इन दोनों के बीच का नहीं, हम इस क्रस्ट से इस क्रस्ट के बीच का डिस्टेंस को बता रहे हैं। ओके है, ये जो टाइम था ये यहां से यहां तक वाला था वो तो टी जीरो समय था ना, तो वो तो हमको पहले से ही मालूम है, तो वो हमको नहीं चाहिए। हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए कि इस वाले से इस वाले क्रस्ट का जो डिस्टेंस है, सेकंड बार वाले क्रस्ट का जो डिस्टेंस या टाइम जो बोल रहे हैं हम लोग, वो चाहिए ना हमको। तो इसके लिए हमको इससे इसको माइनस करना पड़ेगा। करते हैं चलिए, इस इन दोनों को जो माइनस कर रहे हैं इसको बोलते हैं टी। ये टी वो टी है जिस, जिस समय पे आपको बार बार क्रस्ट सुनाई देने वाला है, जो फ्रीक्वेंसी पे आप सुनने वाले हैं। ठीक है, एपरेंट या परसीव्ड फ्रीक्वेंसी जिसको हम बोलते हैं। ये टी जो होगा इसको लिख लीजिए, तो ये आएगा N T zero plus L plus N V S T zero upon V minus L upon V. ठीक है, अभी देखिए इस पे इसको कितने नंबर ऑफ क्रस्ट मिलने वाले हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड बाई एन कर देंगे, नंबर ऑफ क्रस्ट के हिसाब से अगर निकालते हैं तो। ठीक है, नंबर ऑफ क्रस्ट नहीं निकालेंगे तो इस एन को आप हटा दीजिए और इस वाले को इससे माइनस कर दीजिए, तो तब भी आपको फ्रीक्वेंसी तो निकलेगी, पर अगर नंबर ऑफ टर्म्स के हिसाब से निकालते हैं तो एन से डिवाइड कर दीजिएगा। ठीक है, नहीं करते हैं तो इसको निकालने की जरूरत नहीं है, इससे ही हमारा काम हो जाएगा। इस वाले फॉर्मूले से आपको जितने नंबर ऑफ क्रस्ट है उसके बारे में एनालिसिस मिल जाएगा। और अगर आपको दो ही के बताना है कि इससे इसका कितना डिफरेंस निकलने वाला है, मतलब जो टाइम इंटरवल है वो कितना निकलने वाला है, तो टी वाले से टी वन वाले को माइनस कर दीजिएगा। ओके है, फॉर्मूले में कोई चेंज आपको नजर नहीं आने वाला है, देखिएगा भी आप। तो अब देखिए इसको मैं थोड़ा सा ओपन करता हूँ, एन टी जीरो प्लस इसको इसके नीचे लाऊंगा तो एल वी, इसको इसके नीचे लाऊंगा तो N V S T zero upon V minus L upon V divide by N. इसमें से ये वैल्यू कट जाती है यहाँ पास में, ठीक है। और हमारे पास अगला फॉर्मूला आएगा N T zero plus N V S T zero upon V, ठीक है, ये निकल के आने वाला है। और ये आएगा आपका एन, सॉरी एन तो क्या, एन अभी हटा नहीं है, एन, एन को बाहर निकाल लीजिए तो आएगा, और टी जीरो को ही बाहर निकाल लीजिएगा, इसमें भी टी जीरो है, तो हमारे पास में फॉर्मूला आएगा one plus V S upon V upon N, N और एन कैंसिल, ये आएगा टी, ये आएगा टी, और टी इक्वल टू आएगा T zero one plus V S upon V. This is V S मतलब क्या है, सोर्स, सोर्स का फ्रीक्वेंसी जो भी था हमारा, ठीक है।
मतलब जैसा हमको महसूस हो रहा है, वी जो सोर्स जो एक्चुअल में जो निकाल रहा था, ठीक है। और अब हमको क्या करना है, हमको पता करना है कि observer को किस फ्रीक्वेंसी से सुनाई देने वाला है। तो ये टाइम है, इस टाइम को हम फ्रीक्वेंसी पे कन्वर्ट कर देते हैं। तो कैसे करेंगे, T equal to होता है वन अपॉन न्यू। तो हम क्या करेंगे, इसको उल्टा कर देते हैं। तो इसको करेंगे तो ये वन अपॉन न्यू बनेगा, ये बनेगा वन अपॉन न्यू जीरो, ठीक है। और इसको उल्टा किए तो ये बनेगा one plus V S upon V के पावर माइनस वन, ठीक है। उल्टा करते टाइम पे माइनस वन लगा देते हैं, ठीक है, ठीक है। अब क्या करेंगे इसको, आ, नहीं उल्टा करते टाइम कुछ गड़बड़ी हो गया, उल्टा तो कर ही चुके हैं, माइनस वन लगा दिए तो ये हो गया। अब ठीक है, टी को वन अपॉन we, इसको भी वही, तो इसको उल्टा नहीं करते, पर इसको मैंने उल्टा कर दिया तो इसको भी मैंने चेंज कर दिया, ओके है। यही फ्रीक्वेंसी की तो बात हो रही थी। अब ये वाले टर्म को देखिए, इस टर्म के हिसाब से ये जो वी एस है, ये वी एस जो है ये काफी कम है, सोर्स की स्पीड sound wave की स्पीड के बराबर नहीं पहुंच पा रही है। मान लीजिए अगर नहीं पहुंच पा रही है और इसके पावर में माइनस वन है जो कि बर्नौली के फॉर्म में चला जाता है, तो इस टाइप के कैलकुलेशन हमने काफी सारे किए हैं। तो हम क्या करते थे, वी जीरो वन प्लस इस माइनस को अंदर ले आते थे, तो ये यहाँ पास में आ जाता था minus V S upon V और ये आपका वी आ जाता था। तो जैसे ही आता था, ठीक है, हमको एक ये इक्वेशन मिल रहा है, देखिए v equal to V zero one minus V S upon V, यही मिल रहा है, ठीक है। अभी इस पे अब मान लीजिए कि आपका सोर्स जो है वो इधर मूव कर रहा था, ठीक है, उसका इक्वेशन निकल के आया है। तो अगर ये इधर मूव कर रहा था तो इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू जो है क्या हो रही है अभी, वी एस की वैल्यू अगर कम है मान लीजिए, तो इस पूरी की वैल्यू वन से तो कम ही रहने वाली है, क्योंकि वन से तो माइनस कर रहे हैं, तो अगर वन से कम रहने वाली है मान लीजिए, ठीक है, तो इसकी वैल्यू जो कम हो गई, तो ये इससे अगर मल्टीप्लाई होता है वी जीरो वाले से, observer वाले से, इस, इसको जो सुनाई देगा, तो उसको जो सुनाई देगा उससे जो मल्टीप्लाई हुआ उसकी वैल्यू तो कम हो गई। अब इसकी वैल्यू अगर कम हो गई तो एक्चुअल में जो इसको सुनाई देने वाला है, इसको इससे मल्टीप्लाई करने से जो वैल्यू आएगा वो इसको सुनाई देने वाला था, ठीक है, observer को जो सुनाई देने वाला था, observer से इस वाले वैल्यू को मल्टीप्लाई करने से जो वैल्यू observer को सुनाई देगी वो ये वाली आएगी, वी वाली, ठीक है। तो इसकी वैल्यू तो कम हो गई, वैल्यू अगर कम हो गई तो फ्रीक्वेंसी के साथ क्या हुआ होगा, फ्रीक्वेंसी भी कम ही हो गया होगा क्योंकि स्लो सुनाई दे रहा है। तो स्लो सुनाई दे रहा है मतलब कि साउंड जो है वो धीरे होती हुई जा रही है, तो observer ये जो सोर्स है ये दूर जा रहा है।
अब अगर मैं बोलूं कि ये सोर्स observer के नजदीक जा रहा है तो क्या होगा, तो क्या होगा, कुछ नहीं, वीएस को माइनस वीएस कर दीजिए, डायरेक्शन चेंज कर दीजिए, ये इसको यहां पुट कर दीजिए, ये आएगा one plus V S upon V, तो इसकी वैल्यू वन से इंक्रीज हो गई, वन से इंक्रीज हो गई तो ये जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो इसकी वैल्यू भी इंक्रीज हो जाएगी, इंक्रीज हो गई तो इसको जो सुनाई देगा फ्रीक्वेंसी उसकी वैल्यू भी इंक्रीज हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अब इसकी वैल्यू भी अगर बढ़ गई तो होगा क्या, फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ गई तो उसको जल्दी जल्दी सुनाई देगा। अब जल्दी जल्दी सुनाई दिया तो मतलब उसको कोई लगेगा कि वो चीज उसके पास आ रही है। अब इसका यूज कैसे कराया जाता है, इसके लिमिटलेस एप्लीकेशंस हैं, जब इसको खत्म करेंगे तो मैं आपको एप्लीकेशंस भी बताऊंगा। आपको ये समझ में आ रहा होगा अभी डेरिवेशन काफी को जब समझ में आ रहा होगा आपको। हो सकता है कि डाउट्स आए, डाउट्स आएगा तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। मेरी तरफ से मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि आपको समझ में आ ही जाए, पर हो सकता है ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बच्चा एक ही टाइप से विजुलाइज करे। ऐसा हो सकता है कि एक बच्चे को अलग टाइप से विजुलाइज हो रहा हो, दूसरे बच्चे को अलग टाइप से विजुलाइज हो रहा हो, ठीक है। तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं अलग-अलग तरीके से, जिस टाइप से भी आपको एनालाइज हो रहा है ये चीज़, उसको एनालाइज करके आप मेरे को जरूर पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और अगर कमेंट सेक्शन में प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे एफबी के पेज पे भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको और कोशिश करूंगा समझाने के लिए, ओके है, ठीक है। तो ये आपका डेरिवेशन था जब आपका observer स्टेशनरी पोजीशन पे था और सोर्स मूव कर रहा था। ऐसे ही सेम टू सेम क्या होगा इस वाले पूरे डेरिवेशन में, क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ इस observer के जगह में मैं इसको सोर्स कर दूंगा और इसको मैं observer कर दूंगा, ये S1 कर देता हूं, ठीक है। तो मेरे को पूरा डेरिवेशन बनाने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। क्या करूंगा मैं, देखिए इसको बहुत सिंपल सा है। मैं क्या करूंगा कि इस पूरे में ये जो वीएस है, जो सोर्स मूव कर रहा था, इसके जगह observer मूव कर रहा है। अब अगर observer मूव कर रहा है, आप इसको पूरा फिर से बना के देखिएगा तो इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। मैं आपको बस बता रहा हूं कि क्या होने वाला है। तो यहां अगर observer था, ठीक है, तो observer मूव किया, पर जो सोर्स है, जो पैटर्न में जिस वेलोसिटी पे वो निकाल रहा था वो तो चेंज होने वाला नहीं है, तो वो तो वी का वी रहने वाला है। फिर उसके बाद जब T2 वाला लगा ले, मतलब ये observer यहां से यहां जब दूर जा रहा होगा तो इसको स्लो हो गया होगा, इसका आवाज स्लो सुनाई दे रहा होगा ना, तो ये वीएस की जगह क्या होने वाला है, V0। ये वीएस की जगह क्या होने वाला है, V0। ये वीएस की जगह क्या होने वाला है, V0, इसके जगह भी V0, बाकी पूरा का पूरा पैटर्न सेम है। ये वीएस की जगह क्या होने वाला है, V0, इस वीएस की जगह क्या होने वाला है, V0, इसके जगह में भी आएगा V0, इसके जगह में भी आएगा V0, ये भी आएगा V0। और अगर इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाए, मतलब ये observer इधर की जगह इधर हो जाए, तो ये भी चेंज होने वाला है, ठीक है। तो अगर दूर जा रहा है तो ये माइनस होने वाला है, तो इसको स्लो सुनाई देगा। observer दूर जा रहा है, देखिए observer अगर दूर जा रहा है तब भी उसको स्लो सुनाई देने वाला है, और अगर पास आ रहा है, ठीक है, देखिए पास आ रहा है तो प्लस हो गया, तो इसको तेजी से सुनाई देने वाला है। बहुत सिंपल सा है, हमारा टाइम भी बच गया। देखिए कुछ नहीं करना था डेरिवेशन में, एकदम वैसा का वैसे ही डिप्टो है, कुछ भी चेंज नहीं है। ये वाला जो पैटर्न था ये भी वी जीरो, मतलब टी जीरो समय पे ये observer यहाँ से यहाँ चला गया, ठीक है, एकदम इजी था कि नहीं था, ठीक है। अब इसके कुछ एप्लीकेशंस देखते हैं कि इसके एप्लीकेशंस कहाँ यूज होते हैं। सबसे अच्छा इसका एप्लीकेशन अगर हम अपने मन में देखें तो कौन यूज करता है? ब्लाइंड पर्सन, जिनको सुनाई नहीं, जिसको दिखाई नहीं देता है, वो लोग। वो लोग क्या सोचते, उन लोग कैसे महसूस करते हैं? उनके पास तो कान ही है एक सेंस वाला अभी फिलहाल में। तो कोई गाड़ी किधर से आ रही है और किधर जाएगी उसको लोग कान से महसूस करते हैं कि कोई साउंड अगर उधर से आ रहा है तो उसकी कुछ आवाज़ सुनाई देती है, या हॉर्न मारते हैं उन लोग कंटिन्यू। तो मान लीजिए मैं ही अगर रोड क्रॉस करूंगा तो उन लोग क्या करेंगे, साउंड उन लोग हॉर्न मारेंगे। अब जब हॉर्न उनको कानों से सुनाई देता होगा तो वो नज़दीक उनको इंटेंसिटी बढ़ती जाती होगी, तो उनको कान से पता चल रहा है कि उनका जो, जो गाड़ी आ रही है वो कैसा आ रहा है, वो आपकी तरफ में आ रहा है, मतलब हमारी तरफ आ रहा है। तो वो लोग सतर्क हो जाते हैं और किनारे हो जाते हैं, जनरली पार नहीं करते हैं रोड को। और जब दूर जाता है तो उनको पता चल रहा है कि हाँ इधर से गाड़ी दूर जा रही है, ठीक है। प्लस इनका एक्चुअल में क्या होता है कि अगर आई नहीं है तो उनकी सेंसिटिविटी जो होती है, बोलते हैं ना कि हमारे जितने भी सेंसर्स हैं हमारे शरीर में, इनकी अगर एक कम हो जाए तो वो बाकी चीज़ों को ज़्यादा बढ़ा देता है। तो उनकी कान के जो सुनने की ताकत होती है वो बढ़ जाती है, एक तरीके से आप ऐसा भी बोल सकते हैं, उनकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, ठीक है। अब इसके रियल लाइफ एग्जाम्पल्स काफ़ी जगह में यूज़ होते हैं, मेडिकल सेक्टर में भी होते हैं, मिलिट्री सेक्टर में भी होते हैं, ठीक है, और काफ़ी जगह में यूज़ होते हैं। मिलिट्री सेक्टर में क्या होता है कि समझ लीजिए कोई मिसाइल उधर इतनी दूर से आ रही है, उनकी आवाज़ आ रही है, तो उसके आवाज़ से इनके पास में जो सेंसर्स लगे हुए हैं, जैसे कि हमारे कान डिटेक्टर हैं, वैसे ही मिलिट्री वालों के पास में सेंसर्स होते हैं, वो उसके मिसाइल्स या किसी भी चीज़ के साउंड्स को डिटेक्ट करते हैं और पता करते हैं कि वो मिसाइल कितनी दूरी पे है, ठीक है। और उससे लैम्डा पता, लैम्डा से फ्रिक्वेंसी पता चल जाती है, फ्रिक्वेंसी से समय पता चल जाता है कि कितने समय में वो मिसाइल कहीं पास में अटैक करने वाला है। तो वो कैसे पता चलता है? Due to the Doppler effect के कारण पता चल जाता है। मेडिकल में कहाँ यूज होता है? मेडिकल में काफ़ी जगह में यूज होता है। मान लीजिए एक्सरे मशीन है या सोनोग्राफी है, तो इस पे भी क्या होता है, जब waves को छोड़ा जाता है तो हमको पता चल जाता है कि किस जगह में क्रैक है हड्डी में, अगर एक्सरे निकाल रहे हैं। सोनोग्राफी में कब करते हैं, किसी को अगर पथरी हो जाए तो वो पता करते हैं कि उस जगह पे कितनी सारे इंटेंसिटी है पथरी की, कितनी सारे पथरी हैं।
ठीक है, स्टोन्स जिसको बोला जाता है, तो सोनोग्राफी में लोग करते ही हैं ये सब काम, ठीक है। तो ये है लिमिट, इसके एग्जांपल्स काफ़ी सारे मेडिकल सेक्टर में हैं, तो मुझे दो चार मालूम थे, आ, और भी हैं, पर उससे कुछ वीडियो ही बढ़ेगा और कुछ नहीं होगा। तो आपके मन में अगर ऐसा लगता है कि कोई ऐसा एप्लीकेशन जहाँ पास में doppler effect का यूज हो रहा है, ठीक है, तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, जिससे बाकी लोग को भी पता चले, तो हम मुझे भी पता चलेगा कि आप लोग इंटरेस्ट भी ले रहे हैं इस वीडियो में, ठीक है। तो ये मेरे लिए भी एक अच्छी बात है कि हाँ मेरे को समझ में तो आएगा और मेरा भी उत्साह बढ़ेगा कि हाँ मेरे वीडियोस को लोग देख रहे हैं, तो मुझे और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने का प्रोत्साहन मिलेगा, मतलब और भी अच्छे वीडियोस बनाएंगे मैं, ठीक है। अब ये doppler effect पे ये पहला पार्ट था, इसके ऊपर एक और पार्ट बनाएंगे जिस पे ये सोर्स और ये observer दोनों मूव करेंगे। तो मैं उसको इस वाले में नहीं ले रहा हूँ क्योंकि उसका जो डेरिवेशन है वो थोड़ा अलग तरीके का है, वो इससे मिलता जुलता है पर थोड़ा अलग है, तो इसके लिए उसको थोड़ा अलग तरीके से समझा जाएगा, ओके है। और वो वीडियो हमारे इस चैप्टर का फाइनल वीडियो और 11th का भी लास्ट वीडियो रहेगा। फिर भी इस टॉपिक पे अगर कोई डाउट आएगा इस doppler effect पे, या ऐसा कुछ आपको लग रहा है कि सर समझ में नहीं आ रहा है इस जगह पे क्या हुआ, तो आप कमेंट सेक्शन पे जरूर पूछिएगा, विदाउट एनी हेजिटेशन मैं जरूर रिप्लाई करूंगा, ठीक है। टॉपिक से रिलेटेड आप कोई भी क्वेश्चन पूछे मैं जरूर रिप्लाई करता हूँ, ठीक है, ठीक है। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा पास पहुंच पाए। और हमारे चैनल से आप नहीं जुड़े हैं या इस चैनल को पहली बार आप देख रहे हैं और आपको बेनिफिट लगा कुछ, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।